हलो फ्रेंट, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE Study Guide में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है Fire Estinguishing Method के बारे में यानि की आग बुझाने के कौन से तरीके होते है उसके बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले है तो चलिए शूरू करते है Fire Estinguishing Methods यानि की आग कैसे बुझाय जाती है उसके क्या मेथर्स होते है वो हम यहाँ पर देखने वाले है तो टोटल हम यहाँ पर चार मेथर्स देखने वाले है उसमें सबसे पहला है Cooling Second है Starvation Third है Smoothering और Fourth है Chain Breaking Reaction तो चलिए अब हम इसको डिटेल में जानते है और समझते है कि इनका क्या मतलग होता है तो दोस्तो आपको यह पता होना चीए कि कोई भी आग लगने के लिए तीन चीज़े बहुत ही जरूरी होती है उसमें Heat, Fuel और Oxygen यह जब तीनों चीज़े मिलेगी तभी आग लगेगी और इसमें से अगर एक भी चीज़ अगर हमने निकाल दिया तो आग नहीं लगेगी तो उसी मेथड को हम यहाँ पर अभी अपलाई करने वाले है तो सबसे पहली मेथड है Cooling मेथड इसमें हम क्या करते है कि जो Fire का जो Scene होता है उसमें से हम Heat को Remove करते है उसे Cooling मेथड करते है और इस Heat को हम Remove करने के लिए By Using Water जो है वो इस्तमाल कर सकते है या फिर Foam टाइप जो Fire Extinguisher है उसका भी हम इस्तमाल कर सकते है फिर उसके बाद है Starvation मेथड इसमें क्या होता है कि जो Fire का जो Scene होता है उसमें से हम Fuel को Remove करते है उसी को Starvation मेथड कहते है और ये Fuel को हम कैसे Remove कर सकते है तो जो भी Fuel का सपला है उसको हम Cut करके इस Fuel को Remove कर सकते है फिर उसके बाद है Smoothring मेथड इसमें हम क्या करते है कि जो Fire का Scene होता है उसमें से हम Oxygen को Remove करते है उसी method को smootering method कहते है और इस oxygen को हम कैसे remove कर सकते है तो उसके लिए हम CO2 fire extinguisher या फिर DCV fire extinguisher का इस्तमाल करके हम oxygen को remove कर सकते है और फिर उसके बाद हमारी method है chain breaking reaction इसमें हम क्या करते है कि जो fire की जो chain होती है उस chain को हम DCV fire extinguisher का इस्तमाल करके भी तोड़ सकते है या फिर blanketing का इस्तमाल करके भी उस chain reaction को तोड़ सकते है इस chain reaction में क्या होता है कि किसी agent को हमें apply करना पड़ता है उस chemical chain reaction के उपर ताके वो जो जलने वाली जो products है उसमें breakdown कर सके और ये जो breakdown है ये heat या फिर oxidization के जरीए होता है तो ये जो चारो method है इसमें से अगर हमने किसी एक को भी अगर interfere कर लिया यानि कि किसी एक को भी अगर remove कर लिया तो हम fire को बढ़ने से रोक सकते है चलिए अब हमें एक chart देखते है और उसके तुरू समझते है कि ये चारो method कैसे apply होती है तो जैसे class A fire है वो है water type fire extinguisher या फिर उस आग को भुजाने के लिए हम water bucket का भी इस्तमाल कर सकते है और sand bucket का भी इस्तमाल कर सकते है फिर second class जो fire है यानि कि class B जो fire है उसमें जैसे petrol हो, kerosene हो या फिर diesel हो इसमें अगर मानलो आग लगती है तो उसको हम starvation, smooth ring और break chain जो reaction है उसके जर्ये हम इस आग को भुजा सकते है और इसके लिए जो suitable fire extinguisher है वो है BCF BCF यानि की bromo chloro di-fluoromethane फिर उसके बाद CO2 का भी इस्तमाल कर सकते है और फिर dry chemical powder यानि की DCP का भी इस्तमाल कर सकते है और sand bucket का भी इस्तमाल कर सकते है फिर उसके बाद है class C fire जिसमें अगर source LPG हो या फिर CNG हो तो उसको हम smooth ring या फिर starvation method से उस आग को भुजा सकते है और उसके लिए जो suitable fire extinguisher है वो है BCF यानि की bromo chloro di-fluoromethane और CO2 fire extinguisher फिर उसके बाद है class D fire अगर उसमे sodium phosphorus हो उसको अगर आग लगती है तो उस आग को भुजाने के लिए हम smooth ring method का इस्तमाल कर सकते है और उसके लिए हम special type का जो DCP powder है उसका हम इस्तमाल कर सकते है फिर उसके बाद है class E fire उसमें अगर source कोई motor हो या फिर transformer हो उसको अगर आग लगती है तो उस आग को भुजाने के लिए smooth ring या फिर star vision method का इस्तमाल किया जाता है और इसके लिए जो suitable fire extinguisher है वो है CO2 fire extinguisher और DCV fire extinguisher और फिर उसके बाद अगर class K type की अगर fire हो जिसमें source oil हो तो उसके लिए हमें chain breaking reaction जो method है वो apply करनी होती है और उसके लिए हम blanketing का इस्तमाल कर सकते है या फिर acquies film forming foam fire extinguisher का भी इस्तमाल कर सकते है तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि आग को कैसे बुजाया जा सकता है और उनकी क्या methods है तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नहीं टॉपिक के साथ में तब तक के लिए टेक क्यार बाई बाई